मंत्रियों के बंगले के लिए कटने वाले पेड़ों को लेकर विरोध अब तेज हो चुका है। स्थानीय लोगों ने पेड़ों से चिपक कर विरोध जताया। पार्षद गुड्डू चौहान की अगुवाई में लोगों ने प्रदर्शन किया। पार्षद का कहना था कि पूरे भोपाल के 12 फीसदी हिस्से में ग्रीनरी है और इसका 4 फीसदी इलाका यही है। ऐसे में अगर पेड़ कट गए तो पर्यावरण को काफी नुकसान होगा। पार्षद ने किसी दूसरी जगह मंत्री और विधायकों के लिए आवास बनाने की मांग की है।
चिपको आंदोलन चालू करा है। जिस प्रकार से राज्य शासन यहाँ मंत्रियों विधायकों को बंगले बनाना चाह रहा है, जिस प्रकार से यहाँ अवैध रूप से स्मार्ट सिटी लाई गई थी, उसी प्रकार से आज यहाँ जिस प्रकार से सिपाही तुलसी नगर की जमीन को अधिग्रहण करने की कोशिश की जा रही है। हमारा स्पष्ट शासन से और माननीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन है कि यहाँ पर साठ हजार छः सौ पैंतालीस पेड़ हैं, जो माननीय बुच मैडम ने जो जिसमें गिनती कराई थी उस समय इतने पेड़ निकले थे। इन पेड़ों को अगर हम काट देंगे तो ये पेड़ जिस प्रकार से तापमान इस बार अड़तालीस डिग्री गया है, अगली बार ये तापमान पचास के ऊपर होगा और भोपाल की बारह परसेंट ग्रीनरी में से चार परसेंट ग्रीनरी जो है शिवाजी नगर तुलसी नगर में है।
हम तीस पैंतीस साल से यहाँ दुर, अपने दुर्गा नगर शिवाजी नगर में रह, रहते हैं। हमारे सास ससुर पचास साठ के हो गए हैं। उन्होंने ये पेड़ पौधे लगाए हैं, उनके हाथ के पेड़ पौधे हैं। अब आप सोचिए ये पेड़ पौधे कट जाएँगे तो हम कहाँ जाएँगे? और हमें भेजना चाह रहे हैं कलखेड़ी। अगर भेजना है तो विधायक मंत्रियों को भेजे, हमें यहाँ से क्यों हटाना चाह रहे हैं?
दतिया से बड़ी खबर है, छह बदमाश गिरफ्तार हुए हैं। डकैती की योजना बनाते हुए गिरफ्तार हुए। बदमाशों से चार कट्टे और कारतूस भी बरामद किए गए हैं। सेवड़ा इलाके से इनकी गिरफ्तारी हुई है। किसी बड़ी घटना को वारदात को अंजाम देने की फिराक में ये थे और योजना इसकी बना रहे थे। छह बदमाशों की गिरफ्तारी हुई है। भोपाल में मंत्रियों के बंगले के लिए कटने वाले पेड़ों को लेकर विरोध अब तेज हो चुका है। स्थानीय लोगों ने पेड़ों से चिपक कर यहां पर विरोध जताया। पार्षद गुड्डू चौहान की अगुवाई में लोगों ने प्रदर्शन किया। पार्षद का कहना था कि पूरे भोपाल के 12 फीसदी हिस्से में ग्रीनरी है और इसका 4 फीसदी इलाका यही है। ऐसे में अगर पेड़ कट गए तो पर्यावरण को काफी ज्यादा नुकसान होगा। पार्षद ने किसी दूसरी जगह मंत्री और विधायकों के लिए आवास बनाने की मांग भी की है। पर्यावरण को नुकसान, पेड़ों की कटाई होने जा रही है, चूंकि मंत्री और विधायकों के बंगले बनने हैं, आवास बनने हैं और उससे पहले बड़ी संख्या में भोपाल में पेड़ों की कटाई होगी और उसी का विरोध हम देख रहे हैं। देखिए, चिपको आंदोलन की शुरुआत इनके द्वारा की गई है। ज्यादा जानकारी लेंगे सहयोगी शैलेंद्र हमारे साथ जुड़ गए हैं। शैलेंद्र से जानकारी लेंगे। शैलेंद्र, देखिए, पर्यावरण का नुकसान होगा तो यहाँ पर विरोध तो होगा ही होगा और इतनी बड़ी संख्या में पेड़ों की कटाई होगी तो नुकसान तो होगा ही होगा। पहले इतना ज्यादा पॉल्यूशन, बीमारियां हैं, पेड़ और कटेंगे तो और दिक्कतें। अब जिस तरह की तस्वीर हम देख देख रहे हैं, लोग विरोध कर रहे हैं, क्या कुछ रिएक्शंस इस पर आए हैं अब तक?
देखिए, बिल्कुल मैं आपको बता दूं कि Madhya Pradesh की राजधानी भोपाल में मंत्री और विधायकों के नए बंगले यानी नए आवास तैयार किए जाने, उसके लिए Madhya Pradesh के नगरीय प्रशासन विभाग ने एक प्रस्ताव तैयार किया है। शिवाजी नगर, तुलसी नगर का जो इलाका है, जहां पर सरकारी आवास हैं और कुछ प्राइवेट आवास हैं, उनकी जगह नई पूरी सोसाइटी डेवलप की जानी है और ये प्रस्ताव अभी सा, सामने आया है। तो उसके बाद जो है वो लगातार रहवासियों के द्वारा विरोध करना शुरू कर दिया है। कल जिस तरीके से धरना प्रदर्शन किया गया और आज सुबह सुबह चिपको आंदोलन चलाया गया, जिसमें बड़ी संख्या में महिला, बच्चे और पुरुष जो है वो आपको नजर आ रहे हैं। जिस तरीके से पेड़ों से उन्होंने चिपक कर विरोध जताया। हालांकि इसको लेकर Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री की बात करें डॉक्टर मोहन यादव की, तो वो ये स्पष्ट कर चुके हैं कि कोशिश ये की जाएगी कि कम से कम पेड़ काटे जाएं और जो पुराने पेड़ हैं उनको जो है वो विस्थापित किया जाएगा, यानी एक जगह से दूसरी जगह पर लगाया जाएगा। लेकिन रहवासियों की लगातार आरोप ये है कि आखिर जो सबसे अधिक ग्रीनरी वाला इलाका है वही इलाका क्यों मंत्रियों विधायकों के लिए चुना गया। इसके पहले भी जब स्मार्ट सिटी के तहत नए निर्माण होने थे तो आप जवाहर नगर जवाहर चौक इलाके में बहुत सारे पेड़ों की कटाई की गई थी और उस इलाके को डेवलप किया जाना था, लेकिन केंद्र सरकार से पैसा न मिलने के चलते वहाँ पेड़ तो काट दिए गए, लेकिन वहाँ पर जो डेवलपमेंट होना चाहिए था उतना डेवलपमेंट नहीं हुआ है। तो अब साफ तौर पर सीधे तौर पर आरोप ये है कि जिन जो जगह खाली पड़ी है, जो वीरान जगह है, उन पर वहाँ जाकर ये मल्टी बननी चाहिए, वहाँ बंगले बनने चाहिए, ना कि ग्रीनरी वाले इलाके में। देखिए, साफ तौर पर स्थानीय लोगों का कहना है कि ये इलाका काफ़ी हरा भरा इलाका है और इस पूरे इलाके में, जिस इलाके में ये बंगले और आवास बनने हैं, लगभग साठ हजार से अधिक पेड़ जो हैं उस इलाके में हैं और यदि पेड़ों को काटा गया तो Madhya Pradesh की राजधानी भोपाल की आबो हवा जो है वो खराब हो सकती है, क्योंकि जिस तरीके से लगातार हम गर्मी दर गर्मी ये दे, देख रहे हैं कि यहाँ पर गर्मी का जो पारा है वो लगातार बढ़ता चला जा रहा है और बारिश कम हो रही हो, तो ऐसे में यदि इतनी बड़ी संख्या में पेड़ों की कटाई होती है तो कहीं ना कहीं पर्यावरण को एक बड़ा नुकसान होगा और यही कारण है कि जो रहवासी हैं वो लगातार विरोध करने में लगे हुए हैं। जी।
ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया फिलहाल जानकारी को साझा करने के लिए शैलेंद्र।